Hello everyone, I am Shalini Singh and welcome back to Achieveit. जैसा कि आपको पता है कि हम यहाँ पे क्लास टेंथ की economics का सेकेंड चैप्टर पढ़ रहे हैं and this video is going to be Part-3 of this chapter. So अगर अभी तक आपने पार्ट वन और टू नहीं देखा है तो आप उसको देख लीजिए। पार्ट वन में हमने बात की थी प्राथमिक क्षेत्रक, द्वितीय क्षेत्रक और तृतीय क्षेत्रक की। फिर हमने तुलना की थी कि ये तीनों क्षेत्रक कैसे एक दूसरे से इंटर रिलेटेड हैं, ठीक है, कैसे आपस में एक दूसरे से संबंधित है। उसके बाद पार्ट टू में हमने देखा था कि कैसे जो हमारा TertiarySector है, यानी कि जो तृतीय क्षेत्रक है, वो ग्रो कर रहा है और जीडीपी में सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी हमारे तृतीय क्षेत्रक की थी। हमने ये देखा था ग्राफ के थ्रू, ठीक है। तो क्या रीज़न थे, क्यों तृतीय क्षेत्रक इतना तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। और फिर हमने ये देखा था कि जिन क्षेत्रकों में लोग, लोगों के पास रोज़गार नहीं है, उनको हम रोज़गार कैसे दिला सकते हैं, कैसे उनको रोज़गार के अवसर प्रदान कर सकते हैं। और इसी के लिए हमने मनरेगा की भी बात की थी कि मनरेगा आया था 2005 में, जिसके तहत लोगों को ये रोज़गार के अवसर दिए गए थे, गारंटी दी गई थी कि उनको साल में 100 दिन का रोज़गार दिया जाएगा। तो यहाँ तक तो हमने पढ़ा था। आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम पढ़ेंगे संगठित और असंगठित के रूप में क्षेत्रकों का विभाजन। अभी तक तो हमने प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्रक पढ़ा, अब हम संगठित और असंगठित क्षेत्रक पढ़ेंगे। तो यहाँ पे देखो दो लोगों की स्टोरी दी गई है, एक तो है कांता, दूसरा है कमल, ठीक है, दोनों की स्टोरी यहाँ पे दी गई है। तो पहले बात करते हैं कांता की। कांता एक कार्यालय में काम करती है, उसका एक टाइम पीरियड है, उसी टाइम में उसको काम करना है। उसको सुबह से साढ़े नौ से लेके शाम को साढ़े पाँच बजे तक काम करना है। उसको नियमित रूप से प्रत्येक माह के अंत में अपना वेतन मिल जाता है और वो सरकारी नियम के तहत भविष्य निधि भी प्राप्त करती है, जिससे उसको क्या होगा, भविष्य में रिटायरमेंट के बाद पेंशन भी मिलेगी और उसको छुट्टी भी मिलती है। संडे को वो अपने कार्यालय नहीं जाती और जब भी वो बीमार हो जाती है या किसी रीज़न की वजह से वो अपने काम पे नहीं जा पाती, उस दिन उसको वेतन मिलता है, उस दिन का भी उसको वेतन मिलता है, उसकी छुट्टी की वजह से उसका वेतन काटा नहीं जाता, ठीक है। और उसको क्या दिया जाता है, नौकरी के आरंभ में एक नियुक्ति पत्र दिया जाता है, जिसमें नौकरी से संबंधित जितनी भी शर्तें हैं, नियम हैं, सब लिखे होते हैं, ठीक है। ये तो बात हुई कांता की। अब बात करते हैं कमल की। कमल कहाँ पे काम करता है? एक निजी किराना की दुकान पे काम करता है और वो दैनिक मजदूरी वाला है, मतलब कि हर दिन के लास्ट में उसको मजदूरी मिलती है, मतलब हर रोज़ उसको पैसे मिलते हैं। वह सुबह साढ़े सात बजे दुकान पे जाता है और शाम आठ बजे तक काम करता है। उसे एक्स्ट्रा काम करने पे कोई एक्स्ट्रा पैसा नहीं मिलता।
उसे किसी दिन छुट्टी नहीं मिलती और जिस दिन अगर वो बीमार होता है या उसे कोई काम होता है और वो छुट्टी ले लेता है तो उसकी सैलरी भी कट कर दी जाती है, ठीक है, उसको उस दिन की सैलरी नहीं मिलती। और उसको कोई नियुक्ति पत्र वगैरह नहीं मिला जिसमें कोई नियम वगैरह नहीं लिखा, मतलब वो ऐसे सेक्टर में काम करता है जहाँ पे कोई नियम नहीं है, जहाँ पे उसे कभी भी काम से हटाया जा सकता है, कोई भी जॉब सिक्योरिटी नहीं है। तो आप अब आप देख सकते हो कि कितना डिफरेंस है कांता और कमल में, मतलब इन दोनों जो जो जगहें पे काम करते हैं उन जगहों पे कितना डिफरेंस है, इनके काम करने की कंडीशन में, वर्किंग कंडीशन में कितना डिफरेंस है। तो अब आप देख के ही समझ गए होंगे कि कांता एक ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में काम करती है, यानी कि संगठित सेक्टर, क्षेत्र में काम करती है, और कमल जो है वो अनऑर्गेनाइज्ड यानी कि असंगठित क्षेत्र में काम करता है, जहाँ पे कोई भी नियम नहीं है, कोई भी जॉब सिक्योरिटी नहीं है, उसको कभी भी नौकरी से निकाला जा सकता है। तो अब यहाँ पे आपको देखो, यहाँ पे लिखा गया है कि कांता किस में काम करती है, संगठित क्षेत्र में काम करती है, जहाँ पे उसके काम करने का एक नियमित समय है, उसे नियमित समय पे अपना वेतन प्राप्त हो जाता है। ये जो क्षेत्रक है ये सरकार का क्षेत्रक है, सरकार द्वारा यहाँ पे कुछ सरकार का क्षेत्रक नहीं है, लेकिन ये सरकार द्वारा बनाए गए नियमों का पालन करता है, ठीक है। तो गवर्नमेंट इसको नियंत्रित करती है, इसके नियमों को गवर्नमेंट बनाती है। अगर ये क्षेत्रक कहीं पे भी गवर्नमेंट के नियमों का उल्लंघन करता है तो उसका भुगतान इस क्षेत्रक को भुगतना पड़ता है। तो कांता के लिए बहुत ही अच्छी वर्किंग सिचुएशन है, बहुत अच्छे जगह पे वो अच्छी तरह से काम करती है, ठीक है। तो इसे क्या कहते हैं, संगठित क्षेत्र कहते हैं, क्योंकि इसकी कुछ औपचारिक प्रक्रिया और कार्यविधि होती है, ठीक है। और जब हम बात करते हैं संगठित क्षेत्र की, तो इसमें क्या होती है, रोजगार सुरक्षा भी होती है, एक नियमित समय पर ही काम किया जाता है, बिना टाइम के आपको कभी भी नहीं बुला लिया जाता। अतिरिक्त वेतन भी दिया जाता है, अगर आपने एक्स्ट्रा वर्क किया है तो आपको उसका एक्स्ट्रा इनकम भी आपको होगा, ठीक है। और फिर दूसरे लाभ भी मिलते हैं, जैसे सवेतन छुट्टी, यानी कि आपने छुट्टी ली तभी भी आपको वेतन मिल गया, ठीक है। भविष्य निधि भी मिलती है, चिकित्सकीय सुविधाएं भी मिलती हैं, मेडिकल सुविधाएं भी मिलती हैं, और जब आप नौकरी छोड़ते हो तो आपको पेंशन भी मिलती है। तो ये सारी बातें किसके साथ है, संगठित क्षेत्र के साथ है, जिसमें कांता काम करती है। अब बात करते हैं असंगठित क्षेत्र की, जिसमें कमल काम करता है। ये क्या होती है, ये गवर्नमेंट के अंडर में नहीं होती, गवर्नमेंट का इन पे कोई नियंत्रण नहीं होता, गवर्नमेंट इनके कोई भी नियम नहीं बनाता और ये किसी नियम का पालन भी नहीं करती। तो असंगठित क्षेत्र की सबसे बड़ी कमी ये है कि यहाँ पे कोई नियम नहीं होता, ठीक है। ये नियमित नहीं होते हैं, यहाँ पे कम वेतन पे रोज़गार दिया जाता है और वो वेतन भी आपको कम मिलेगा, उसकी भी कोई गारंटी नहीं होती।
अतिरिक्त समय पर काम करने पे आपको कोई एक्स्ट्रा इनकम नहीं मिलती है, आपको सवेतन छुट्टी नहीं मिलती। अगर आपने छुट्टी ली, अगर आप बीमार हो गए और आपने छुट्टी ले ली तो उस दिन का जो आपका वेतन है वो कट कर दिया जाएगा। कोई भी आपको आ, कह सकते हो भविष्य निधि की सुविधा नहीं है, पेंशन की सुविधा नहीं है, आपका रोजगार सुरक्षित भी नहीं रहता है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें होती हैं और आपको कभी भी नौकरी से हटाया भी जा सकता है। ठीक है, ये डिपेंड करता है आपके मालिक पे। ठीक, तो असंगठित क्षेत्र के साथ बहुत सारी बुराइयां हैं। ठीक है, तो इसकी वजह से ये हमने तुलना की कि क्या होता है संगठित क्षेत्र, क्या होता है असंगठित क्षेत्रक। ठीक, इसके बाद हम पढ़ेंगे कि असंगठित क्षेत्रक में श्रमिकों का संरक्षण कैसे हो। अब आपने देखा कि असंगठित क्षेत्रक में कितनी बुराइयां हैं, तो यहाँ पे जो श्रमिक काम कर रहे हैं उनको कैसे बचाया जाए, उनका संरक्षण कैसे किया जाए, ये प्रॉब्लम है। तो यह भी आमतौर पर देखा गया है कि संगठित क्षेत्रक असंगठित क्षेत्र के रूप में काम करते हैं। अब देखो यहाँ पे श्रमिकों को तो प्रॉब्लम हो रही है असंगठित क्षेत्रक में, लेकिन जो मालिक होते हैं उनको क्या होता है, फायदा होता है। तो जो संगठित क्षेत्र के मालिक हैं ना, जो संगठित क्षेत्र के मालिक हैं उन पे क्या करती है गवर्नमेंट, अपना रूल थोपती रहती है, अपने नियम थोपती रहती है। तो वो चाहते हैं, मालिक चाहते हैं कि वो असंगठित क्षेत्र के रूप में काम करें। कौन चाहता है? मालिक चाहते हैं, मजदूर या श्रमिक नहीं चाहते, मालिक चाहते हैं। क्यों चाहते हैं? क्योंकि उनके ऊपर गवर्नमेंट ने नियंत्रण किया रहता है और वो उस नियंत्रण से मुक्ति चाहते हैं। ठीक है, लेकिन इसके विपरीत जो हमारे श्रमिक हैं वो क्या चाहते हैं कि उनको संगठित क्षेत्र में काम मिले। लेकिन अब आपने देखा कि संगठित क्षेत्रकों की संख्या क्या है, बहुत कम है, क्योंकि संगठित क्षेत्र किस ओर भागना चाह रहे हैं, असंगठित क्षेत्र की तरफ, क्योंकि जो मालिक लोग हैं वो असंगठित क्षेत्र की तरफ आ रहे हैं। तो असंगठित क्षेत्रकों की संख्या क्या हो रही है, बढ़ रही है, और संगठित क्षेत्रकों की संख्या क्या हो रही है, कम होती जा रही है, जिसकी वजह से अधिकतर जॉब्स कहाँ पे हैं, असंगठित क्षेत्रक में है। तो जो मजदूर हैं उनको मजबूरी में असंगठित क्षेत्रक में नौकरी करनी ही पड़ेगी। तो अब गवर्नमेंट को क्या करना पड़ेगा, वो एकदम से गवर्नमेंट चाहती है कि वो सारे असंगठित क्षेत्र को संगठित क्षेत्र में बदल दे, लेकिन गवर्नमेंट ऐसा एकदम से तो नहीं कर सकती। तो गवर्नमेंट क्या करेगी, वो श्रमिकों के हितों का ध्यान रखेगी, वो देखेगी कि कहीं कुछ ऐसा ना हो जिससे श्रमिकों को क्या हो, नुकसान हो। तो इसी वजह से गवर्नमेंट द्वारा कुछ कदम उठाए जाते हैं जिससे श्रमिकों का संरक्षण किया जा सके, ठीक है, उनको रोजगार दिलाया जा सके। तो अब ये जो लाचार लोग हैं, ये जो श्रमिक हैं जिन्हें संरक्षण की आवश्यकता है, ये होते कौन हैं, किन लोगों को, किन तरह के श्रमिकों को संरक्षण की आवश्यकता है। तो देखो, ग्रामीण क्षेत्र में हमारे जो असंगठित क्षेत्रक होते हैं वहाँ पे भूमिहीन मजदूर होते हैं, छोटे किसान होते हैं, कारीगर होते हैं, बुनकर, लोहार, इन लोगों को क्या होती है, संरक्षण की ज़रूरत होती है, क्योंकि इनका बड़े किसान लगातार शोषण करते रहते हैं। तो इसी वजह से इनको संगठन की, सॉरी, इनको संरक्षण की ज़रूरत होती है। अगर किसान को गवर्नमेंट समय से बीज दे दे, कृषि उपकरण दे दे, भंडारण की सुविधा दे दे, कुछ ऋण प्रदान कर दे, तो क्या हो सकता है, किसानों का संरक्षण किया जा सकता है। इन लोगों, जो लोग परेशान हैं, उनको थोड़ा सा कुछ सुविधा दी जा सकती है। तो ये तो बात हुई ग्रामीण क्षेत्रों में। अब बात करते हैं शहरी क्षेत्रों में कौन ऐसे लोग हैं जिनको सुरक्षा की ज़रूरत है। तो देखो, जो छोटे मजदूर हैं, जो छोटे उद्योगों में काम करते हैं, व्यापार और परिवहन में जो कार्यरत मजदूर हैं, जैसे ऐसे लोग जो जिनका छोटा मोटा व्यापार है, रिक्शा चलाते हैं, उन लोगों को क्या होता है, जो ऐसे लोग जो कि सड़कों पर ठेला लगा के चीज़ें बेचते हैं, सिर पर बोझा ढोते हैं, इन लोगों को भी बहुत ज़्यादा शोषण झेलना पड़ता है। जो अमीर लोग होते हैं, जो इनके मालिक होते हैं, जैसे आप किसी बड़ी सी दुकान में कोई काम कर रहा है तो जो मालिक होता है वो क्या करता है, लगातार काम करने वाले का शोषण करता रहता है। तो इसके लिए भी गवर्नमेंट क्या कर सकती है, गवर्नमेंट संरक्षण प्रदान कर सकती है, वो कुछ नियम ला सकती है जिसकी वजह से इन लोगों को बचाया जा सके, इन लोगों की सुरक्षा की जा सके। ठीक है, अब हम ये भी देखते हैं कि ये जो हमारे असंगठित क्षेत्र हैं, अनऑर्गेनाइज सेक्टर्स हैं, इनमें भारी संख्या में अनुसूचित जाति, जनजाति और पिछड़ी जनजातियों के लोग काम करते हैं। ठीक है, जो सामान्य जाति के लोग हैं उनको आराम से संगठित क्षेत्र में रोजगार मिल जाते हैं, वो उनकी संख्या असंगठित क्षेत्र में उतनी ज़्यादा नहीं है। ज़्यादा संख्या किसकी है, अनुसूचित जाति या जनजाति की है या पिछड़ी जातियों की है। ठीक है, ये श्रमिक अनियमित और कम मजदूरी पर काम करने के अलावा सामाजिक भेदभाव का भी शिकार होते हैं। देखो, इनको एक तो समय पे मजदूरी नहीं मिलती, काम जॉब सिक्योरिटी उतनी अच्छी नहीं होती और साथ ही साथ इनके साथ डिस्क्रिमिनेशन भी किया जाता है, भेदभाव भी किया जाता है। तो गवर्नमेंट को क्या है, इनको आर्थिक सहायता भी देनी है, साथ ही साथ इनका सामाजिक विकास भी करना है ताकि इनके साथ किसी भी तरह का भेदभाव भी ना हो। ठीक है, तो ये हमने बात की संगठित और असंगठित क्षेत्र की। अब हम बात करेंगे स्वामित्व आधारित क्षेत्र की, यानी कि सार्वजनिक और निजी क्षेत्र की। इंग्लिश में इसको बोलेंगे पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर। अब जैसे आपको नाम से ही पता है, सार्वजनिक क्षेत्र जहाँ पे सरकार सेवाएं उपलब्ध कराती है उसको पब्लिक सेक्टर या सार्वजनिक क्षेत्र बोलते हैं। निजी क्षेत्र क्या होते हैं, प्राइवेट सेक्टर होते हैं, जिनकी जिम्मेदारी किसकी होती है, किसी एक व्यक्ति के हाथ में होती है, सरकार के हाथ में नहीं होती। तो देखो, सार्वजनिक क्षेत्र में अधिकांश परिसंपत्तियों पर सरकार का स्वामित्व होता है और सरकार ही सभी सेवाएं उपलब्ध कराती है।
निजी क्षेत्र में परिसंपत्तियों पर स्वामित्व और सेवाओं के वितरण की ज़िम्मेदारी एकल व्यक्ति या कंपनी के हाथ में होती है। किसी एक व्यक्ति या किसी एक कंपनी के हाथ में होती है सारी जिम्मेदारियाँ, सारी सेवाओं का वितरण करने की ज़िम्मेदारी। अगर हम बात करें रेलवे अथवा डाकघर की, तो ये दोनों ही सार्वजनिक क्षेत्र के उदाहरण हैं। वहीं अगर हम बात करें Tata iron and steel company limited और रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड की, तो ये दोनों ही निजी क्षेत्र के उदाहरण हैं। अब देखो, निजी क्षेत्र की जितनी भी गतिविधियाँ होती हैं उनका पर्पस क्या होता है? उनका पर्पस होता है लाभ कमाना, वो अपने लाभ के लिए काम करती हैं। वहीं सार्वजनिक क्षेत्र की जो गतिविधियाँ होती हैं उनका पर्पस लाभ कमाना नहीं होता है, उनका पर्पस जनता का कल्याण करना होता है, वो लोगों के कल्याण के लिए काम करती हैं। तो आजकल आप देखोगे कि सरकार लगभग सभी तरह की गतिविधियों पर व्यय कर रही है। तो ये कौन सी गतिविधियाँ हैं जिन पर सरकार व्यय कर रही है और सरकार इन गतिविधियों पे व्यय क्यों कर रही है? तो इसको जानने के लिए यहाँ पे कुछ बातें बताई गई हैं कि क्यों सरकार इन गतिविधियों पे व्यय कर रही है। तो इसमें पहला है, देखो कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिनकी आवश्यकता समाज के सभी सदस्यों को होती है, लेकिन जो हमारे निजी क्षेत्रक होते हैं उन चीज़ों को उपलब्ध नहीं करा पाते। अगर वो उन चीज़ों को उपलब्ध कराने की कोशिश भी करेंगे तो वो उसके लिए बहुत ही ऊँची कीमत लगाएँगे। इसीलिए गवर्नमेंट क्या करती है, इन चीज़ों को लोगों तक पहुंचाती है और कम दाम में पहुंचाती है। ठीक है, क्योंकि आपको पता है, जैसे मान लो रेलवे हो गया, रेलवे बनाना है, डैम बनाना है, कोई डैम बनाना है, कोई ओवर ब्रिज बनाना है, मान लो कोई ब्रिज बनाना है या ओवर ब्रिज बनाना है, तो उसमें क्या होगा, अगर उसमें निजी कंपनियाँ इन्वेस्ट करेंगी तो निजी कंपनियाँ ये भी तो उम्मीद करेंगी ना कि उनको फ़ायदा हो, वो अपने फ़ायदे के लिए ही इन्वेस्ट करेंगी, लेकिन उनको फ़ायदा उसमें नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि उसका यूज़ कोई एक पर्सन तो कर नहीं रहा है, उसका यूज़ तो पूरी जनता कर रही है। वो किससे किससे फ़ायदा लेंगे, किससे किससे पैसा वसूलेंगे, तो उनको इससे कोई फ़ायदा नहीं होता, ऊपर से पैसे भी बहुत ज़्यादा खर्च हो जाते हैं। लेकिन सरकार क्या करती है, सरकार ये जो पैसा है वो लगा सकती है, सरकार के पास इतना पैसा है कि वो इसमें लगा सकती है। और सरकार, आपको पता ही है, सरकार अपने फ़ायदे के लिए काम नहीं करती, सरकार लोगों के फ़ायदे के लिए काम करती है। इसीलिए सरकार इन सेक्टर्स पे, इन आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए लोगों के लिए ब्रिज बनवा सकती है, डैम बनवा सकती है। ठीक है, अब देखो जैसे है सड़क, पुल, रेलवे, मैंने बताया ना, इनका निर्माण कोई निजी कंपनी कभी नहीं कराएगी। क्यों नहीं कराएगी? क्योंकि इससे उन, उनको कोई फ़ायदा नहीं होगा और इसमें पैसा भी बहुत ज़्यादा लगेगा। ठीक, तो इस ऐसी चीज़ें जिनमें अच्छी कीमत लगती है, जिनमें ऊँची कीमत लगानी पड़ती है और जिनसे कोई फ़ायदा किसी पर्सन को नहीं मिलता, उसमें प्राइवेट सेक्टर की कंपनियाँ इन्वेस्ट नहीं करती, ठीक है, और इनकी जिम्मेदारी फिर सरकार को उठानी पड़ती है, ठीक है। उसके बाद दूसरा है कि कुछ गतिविधियाँ ऐसी हैं जिन्हें सरकारी समर्थन की ज़रूरत पड़ती है। देखो, निजी क्षेत्र में भी कुछ गतिविधियाँ ऐसी होती हैं जिनको सरकारी समर्थन चाहिए। अब जैसे मान लो कोई इंडस्ट्री है, अगर उसको बिजली नहीं प्रदान की गई तो उस इंडस्ट्री में प्रोडक्शन भी नहीं हो पाएगा। तो इंडस्ट्री में प्रोडक्शन करने के लिए उसे किसकी ज़रूरत होगी? बिजली की ज़रूरत होगी। और बिजली कौन प्रोवाइड कराता है? बिजली गवर्नमेंट प्रोवाइड कराती है सस्ते दरों पे, ठीक है, बहुत कम कीमत पे बिजली प्रोवाइड कराती है गवर्नमेंट। तो इस तरह क्या होती है कि कुछ हमारी निजी कंपनियाँ भी होती हैं जिन्हें सरकारी सहयोग की ज़रूरत पड़ती है, बिना सरकारी सहयोग के वो अपना उत्पादन नहीं कर सकती, ठीक है। और अब देखो, भारत में जो हमारे किसान होते हैं उनसे क्या होती है, हमारी सरकार गेहूँ चावल खरीदती है और किसानों को अच्छा पैसा देती है। उसके बाद वो सरकार उस गेहूँ चावल को लाके कम दाम में दुकानों में बेचती है, बेचती है ना, कम दाम में लोगों तक पहुंचाती है, दुकानों पे नहीं बेचती, लोगों तक पहुंचाती है। आपने देखा होगा कि जिनके पास वो येलो कार्ड होता है, राशन कार्ड होता है, उनको क्या मिलता है, कम दाम पे चावल मिलता है, गेहूँ मिलता है, राशन मिलता है। तो अब ये जो घाटा है ये किसको हो रहा है, सरकार को ही हो रहा है ना। क्यों? क्योंकि वो खरीद तो अच्छी कीमत पे ही रही है अनाज, लेकिन बेच कम कीमत पे रही है, तो घाटा उठा रही है ना गवर्नमेंट। अब ये घाटा सिर्फ गवर्नमेंट ही उठा सकती है, क्योंकि गवर्नमेंट अपने लाभ के लिए काम नहीं करती, लोगों के लाभ के लिए काम करती है। ये चीज़ निजी सेक्टर के लोग नहीं कर सकते, प्राइवेट सेक्टर के लोग नहीं कर सकते। प्राइवेट सेक्टर हमेशा अपने फ़ायदे की सोचेगा, वो जितने पे उसने खरीदा है उससे ज़्यादा की बेचने की सोचेगा, है ना, वो उससे कम की क्यों बेचेगा, ठीक है। तो गवर्नमेंट का काम होता है कि वो किसानों को भी सहायता देती है और उपभोक्ताओं को भी सहायता देती है। जैसे किसानों से उसने अच्छी कीमत पे अनाज खरीदा और उपभोक्ताओं को कम कीमत पे अनाज बेचा, तो उसने तो दोनों की ही सहायता की, लेकिन इसके बदले में सरकार को क्या हो रहा है, नुकसान ही तो हो रहा है। और ये नुकसान कभी भी निजी कंपनियाँ नहीं उठा सकती, ठीक है। तो इसीलिए कुछ गतिविधियाँ ऐसी होती हैं जिनमें सरकार पार्टिसिपेट करती है। अधिकतर आर्थिक गतिविधियाँ ऐसी हैं जिनकी प्राथमिक जिम्मेदारी सरकार पर है, इन पर व्यय करना सरकार की अनिवार्यता है। जैसे शिक्षा सुविधाएँ, स्वास्थ्य सुविधाएँ, ये कौन प्रोवाइड कराता है, गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है, वो भी सस्ते दाम पे प्रोवाइड करती है, है ना। क्यों? क्योंकि लोगों को कम दाम में अच्छी शिक्षा मिल जाए, अच्छी स्वास्थ्य सुविधा मिल जाए। और अगर उसी में आप अगर किसी प्राइवेट school में या प्राइवेट हॉस्पिटल में जाओ तो आप देखोगे कि वहाँ पे आपको ज़्यादा कीमत देनी पड़ती है, ठीक है, ज़्यादा पैसे आपसे लिए जाते हैं, क्योंकि प्राइवेट हॉस्पिटल अपने फ़ायदे के लिए खोले जाते हैं, ठीक है। तो सरकार के लिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि वो क्या करे, कुछ सेवाओं पे व्यय कर, व्यय करे। वो कुछ सेवाओं पे व्यय करना सरकार के लिए ज़रूरी हो जाता है। अगर वो सेवाएं वो नहीं प्रदान करेगी तो देश की आधी से ज़्यादा जनसंख्या ऐसे ही भूखे मर जाएगी। उसको ना कोई स्वास्थ्य सेवा मिलेगा, ना कोई शिक्षा मिलेगी, ना खाने के लिए कुछ मिलेगा। ठीक है, तो ये तो बात हो गई प्राइवेट सेक्टर की और पब्लिक सेक्टर की, यानी कि निजी क्षेत्र की और सार्वजनिक क्षेत्र की। तो आई होप आपको ये पूरा टॉपिक समझ में आया होगा। इसी के साथ हमारा चैप्टर भी ख़त्म होता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching.